हेलो गाइस, आज हम जिस स्टेट के बारे में बात करने वाले हैं वो है Karnataka स्टेट। Karnataka स्टेट की ओपन सीट्स के बारे में बात करने वाले हैं। ओपन सीट्स मतलब private colleges में जो ओपन सीट्स हैं उनकी बात, उनके बारे में बात करने वाले हैं। Karnataka के बारे में हम क्यों आज बात कर रहे हैं, इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन ये है कि अगर आप ऑल ओवर इंडिया में पीजी की फीस देखोगे तो वो 80-90 लैक्स पर एनम तक भी जाती है। बट private colleges की फीस की जो स्टार्टिंग है वो 6 लाख 7 लाख से स्टार्ट होती है, जिसमें सबसे पहले पंजाब की डीएमसी वगैरह आती है जिसकी फीस 6 लाख 7 लाख की है। But Karnataka is one of the state जिसकी fees amongst cheapest fees structure में अगर हम देखें पीजी private colleges में अगर चीपेस्ट सस्ती fees structure को देखें तो Karnataka is one of the state. At the same time Karnataka is a open state. Karnataka is a open state means कि यहाँ के लिए नॉन डोमिसाइल स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, नॉन डोमिसाइल स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं। दैट मीन्स कि वैसे स्टूडेंट जिन, जिनका डोमिसाइल Karnataka का नहीं है, या फिर वैसे स्टूडेंट जिन्होंने, जिनका डोमिसाइल Karnataka का नहीं और साथ में एमबीबीएस भी उनकी Karnataka से नहीं हुई है, वैसे स्टूडेंट भी Karnataka स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं for getting seats having fee structure of around twelve lakh sixty thousand per year. So twelve lakh sixty thousand, twelve lakh sixty three thousand per year जो है वो Karnataka की पीजी की fees structure है। बट इसके अलावा भी कुछ कुछ colleges हैं, लाइक फोर, फोर colleges ऐसे भी हैं जिनकी फीस 20 लाख, 28 लाख, 38 लाख, 45 लाख, 60 लाख तक भी वेरी करती है। सो, हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो हम ये बेसिकली देखेंगे ही कि twelve lakh sixty three thousand fee structure वाली सीट्स में हमें अगर सीट लेनी है, फीस वाली सीट अगर लेनी है तो हमें 2024 के एग्जाम में मिनिमम कितने मार्क्स स्कोर करने होंगे for the specific branch. At the same time जब 2024 की Counselling होगी तो ऑब्वियसली वो, अ, मार्क्स बेसिस पे हो, अ, सॉरी रैंक बेसिस पे होती है, तो उसके लिए हमें और कितनी रैंक होनी चाहिए। सो रैंक और मार्क्स के टर्म्स में we are going to discuss कि twelve lakh sixty three thousand, uh, per annum fees, which is one of the, uh, cheapest fees structure amongst private colleges in India, uh, for NEET PG, uh, 2024 counseling, right? तो वो हमें क्या, uh, कितने में मिल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। Uh, सबसे पहले बात कर लेते हैं एनेस्थीसिया की। एज आई टोल्ड यू कि यहाँ पे ये एक ओपन स्टेट है, सो किसी भी स्टूडेंट ने कहीं से भी एमबीबीएस की है या वो कहीं किसी भी जगह के रहने वाले हैं, all those students are eligible for these seats, right?
चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। एनेस्थीसिया, सबसे पहले आप देखो, एक बात को समझो कि एनेस्थीसिया आपको 98,000 रैंक तक भी Karnataka में मिल सकती है, बट आई टोल्ड यू कि वहां पे most of the colleges around, uh, around 20 colleges ऐसे हैं जिनकी फीस 12 लाख है, राइट। बट उसके अलावा कुछ थ्री फोर, फोर colleges ऐसे हैं जैसे कि, अ, रमैया मेडिकल कॉलेज हो गई, या फिर एसडीएम धारवाड़ हो गई, आदि चुनचुनगिरी हो गई, केबिन गुलबर्गा हो गई, सप्तगिरी हो गई। ये कुछ colleges ऐसे हैं जिनकी फीस ज़्यादा है, जिनकी फीस 12,63,000 नहीं है, उनकी फीस ज़्यादा है, उनकी फीस 20, 25 लाख, 30, 35 लाख, 40 लाख इस तरीके से वेरी करती है। सो एनेस्थीसिया आपको 98,000 तक भी मिल जाएगी, बट उसकी फीस कहीं ना कहीं 25 लाख रहेगी। अगर आप 12,63,000 वाली फीस वाली सीट लेना चाहते हो तो वो आपको अंडर 67,000 रैंक लाने पे वो आपको मिल जाएगी, या फिर आपके मार्क्स 359 प्लस होने चाहिए, राइट। तो इससे आपको दो चीजें मिल रही, एक तो आपको टारगेट मिल रही है कि 2024 के एग्जाम में आपकी कितनी मार्क्स होनी चाहिए। दूसरी बात है कि जब Counselling स्टार्ट होगी तो इस, इस रैंक के अंदर अगर आपकी रैंक है तो यू कैन बी श्योर कि आपको जो ये पर्टिकुलर स्पेसिफिक ब्रांच है वो मिल जाएगी। डर्मेटोलॉजी की बात करें तो यूं तो आपको डर्मेटोलॉजी Karnataka में ओपन सीट्स 48,000 रैंक तक मिल जाएगी, बट उसकी फीस 65 लाख पर एनम होगी, अ, जिसके लिए आपको मार्क्स 405 प्लस स्कोर करने होंगे। बट अगर आप 12,63,000 फीस वाली सीट लेना चाहते हो तो उसके लिए आपकी रैंक अंडर 10,000 होनी चाहिए, and for that you will have to score more than 540 marks, 540 plus, right. Emergency medicine के लिए आप, आपकी marks, your rank should be somewhere under 24,000 all India rank. The rank which I am discussing, जो रैंक मैं डिस्कस कर रहा हूं, this is not the state rank, this is all India rank. कोई कैटेगरी रैंक नहीं है, कोई कुछ नहीं है, जनरल मेरिट रैंक है, All India rank है। जो आपकी neetpg की रिजल्ट आएगी उसमें जो रैंक लिखी रहेगी वो रैंक है। तो अंडर 24,000 रैंक होनी चाहिए, and in terms of marks you should be scoring more than 478, then only there will be decent chances कि आपको इमरजेंसी मेडिसिन मिल जाए। और एक बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं कि ये जो मैं मार्क्स या रैंक बता रहा हूं, this is for keeping you on the safer side. आप कट ऑफ देखोगे तो वो हो सकता है पीछे भी गई हो, राइट। जैसे मैं अगर 24,000 बता रहा हूं तो ये 30,000 तक हो सकती गई हो, 35,000 तक भी गई हुई है रहेगी। बट मैं जो आपको बता रहा हूं ये to keep yourself on the safer side, अगर आप सेफ साइड में रहना चाहते हो, in that case I am telling you. तो जनरल मेडिसिन की बात करें तो आपकी रैंक समवेयर अंडर 95,000 होनी चाहिए, बट उसकी फीस 60 लाख होगी इन Karnataka. अगर आप 12,63,000 वाली fees structure वाली सीट लेना चाहते हो जनरल मेडिसिन, तो your rank should be somewhere under 17,000, and in that case your marks should be, uh, 505 plus. Paediatrics की बात करें तो आपको 50,000 रैंक तक भी मिल जाएगी, बट उसकी फीस 50 लैक्स पर एनम होगी, जिसके लिए आपको 400 प्लस मार्क्स स्कोर करने होंगे। बट अगर आप 12,63,000 वाली फीस लेना, फीस वाली सीट लेना चाहते हो तो उसके लिए आपकी जो रैंक होनी चाहिए वो समवेयर अंडर 20,000 रैंक होनी चाहिए, and for that you will have to score somewhere more than 493 plus marks. Psychiatry की बात करें तो आपकी रैंक अंडर 60,000 आपको 60,000 तक भी मिल जाएगी, अंडर 60,000 में भी मिल जाएगी, बट उसकी फीस 20 लैक्स पर एनम होगी। अगर आप 12,63,000 वाली फीस लेना, फीस वाली सीट लेना चाहते हो तो आपकी rank should be, should be somewhere under 40,000 rank. In that case आपको 2024 के एग्जाम में 427 मार्क्स से ज्यादा स्कोर करने होंगे। रेडियो की बात करें तो यूं तो आपको 60,000 तक, अ, 61,000 तक भी आपको रेडियो मिल जाएगी, बट उसकी फीस 60 लैक्स पर एनम होगी, जिसके लिए आपको 373 से ज्यादा मार्क्स स्कोर करने होंगे। बट अगर आप वहां की सस्ती सीट लेना चाहते हो, 12,63,000 वाली सीट लेना चाहते हो, तो आपकी रैंक 9,000 के अंदर होनी चाहिए, जिसके लिए आपको 545 प्लस मार्क्स स्कोर करने होंगे। रेस्पिरेटरी मेडिसिन के लिए, के लिए यूं तो आपको 40,000, अंडर 40,000 रैंक तक भी मिल जाएगी, बट उसकी फीस 35 लाख पर एनम होगी। अगर आप वहाँ की सस्ती सीट लेनी चा-, लेना चाहते हो लाइक 12,63,000 की, तो आपकी रैंक 30,000 के अंदर होनी चाहिए, and for that you will have to score more than 458 marks. OBGY की बात करें तो 12,63,000, अ, फीस वाली सीट लेने के लिए आपकी रैंक 25,000 के अंदर होनी चाहिए और उसके लिए आपको मार्क्स 475 प्लस स्कोर करने होंगे। ईएनटी के लिए आपकी रैंक अंडर 51,000 होनी चाहिए for, uh, for the cheaper seats, जो सिक्सटी, uh, सो जो 12,63,000 वाली फीस वाली जो सीट है उसके लिए आपकी रैंक अंडर 51,000 होनी चाहिए, and for that you will have to score 397 plus marks. General surgery की बात करें तो यूं तो आपको 60,000 या 70,000 तक भी मिल जाएगी, बट उसकी जो फीस होगी वो 30 लैक्स पर एनम होगी, and for that you will have to score 375 marks. But अगर आप 12,63,000 वाली सीट लेना चाहते हो तो for that you will have to score under 31,000 rank, and for that you will have to score, uh, three, four hundred and fifty five plus marks. Ophthal की बात करें तो यूं तो आपको 1,10,000 रैंक तक भी मिल जाएगी, बट उसकी फीस 35 लाख पर एनम होगी, जिसके लिए आपको 375 प्लस मार्क्स स्कोर करने होंगे। बट अगर आप वहां की सस्ती सीट लेना चाहते हो तो इन that case आपकी जो रैंक है वो 50,000 के अंदर होनी चाहिए, and for that you will have to score 400 plus marks. Orthopaedics की बात करें तो आपकी रैंक यूं तो आपको 70,000 रैंक तक मिल जाएगी, अ, जहां की फीस 32 लैक्स पर एनम होगी, and for that you will have to score 352 marks. But अगर आप 12,63,000 वाली फीस वाली सीट लेना चाहते हो तो आपकी rank should be somewhere under 35,000 rank, and जो उसकी, अ, उसके लिए आपको स्कोर करने होंगे वो 442 प्लस मार्क्स स्कोर करने होंगे। सो प्लस मैंने जहां पे भी बताया दैट मीन्स कि more than that mark, 442 plus means more than, uh, 442 marks, right. So ये क्लिनिकल ब्रांचेस की हमने बात की, हमने नॉन क्लिनिकल की बा, बात नहीं किया, अदरवाइज द जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है। अगर आप government के बारे में जानना चाहते हो तो इससे पहले भी की वीडियोस में government की अपलोड कर दी गई है, साथ में डीएनबी और ऑल इंडिया कोटे की भी अपलोड कर दी गई है। अलग अलग स्टेट्स की धीरे धीरे अपलोड की जा रही है। मोस्ट ऑफ द स्टेट्स की government अपलोड कर दी गई है, प्राइवेट धीरे धीरे अब अपलोड की जाएगी। सो, अगर आप इस तरीके की वीडियोस चाहते हो तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो, और अपने आप को अपडेटेड रखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करना जरूरी है। साथ में आप Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। कोई डाउट हो, क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि आप किसी टॉपिक पे चाहते हो और कि इस पर वीडियो बनाया जाए तो वो आप कमेंट में हमें मेंशन कर सकते हो, हम उसको ज़रूर देखकर उसके ऊपर टाइम निकाल कर वीडियो बनाएंगे। साथ में अगर आप CAREER MEDIA की Website चेक करना चाहते हो जिसमें कि प्रीवियस ईयर्स डेटा आपको मिल जाएगी, कॉलेज प्रिडिक्टर मिल जाएगी। नाउ कॉलेज प्रिडिक्टर क्या है, अगर आप उसमें रैंक डालते हो कॉलेज प्रिडिक्टर में तो that college predictor actually suggest you what are all the possible colleges you can get at the rank which you are feeding there, right? तो वो आपको कॉलेज प्रिडिक्टर एक आपको पॉसिबल पॉसिबल colleges की लिस्ट के बारे में बताएगी। इस तरीके की चीजें जो है वो आपको CAREER MEDIA की Website पे मिल जाएगी जो कि www.careermedia.ai है। साथ में अगर आप CAREER MEDIA की Blog चेक करना चाहते हो तो www.careermedia.in पर जा सकते हो, जिसमें आपको सारी चीजें मिल जाएगी including cut off, counselling details, documents required, everything will be there in the blogs, right? That's all for today guys, thank you so much, have a nice day.